हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत एक बार फिर से आप सभी का Today Talk के इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम राजस्थान में जो खनिज संपदा है उससे संबंधित 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन कवर करेंगे जो अब तक की परीक्षाओं में पूछे गए हैं और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों राजस्थान की जो खनिज संपदा है उसकी थ्योरी की क्लास मैंने पहले ही आपको दी है, उसका वीडियो आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देख लेना, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि हमने इस चैनल पर राजस्थान वनरक्षक, वनपाल, ग्रामसेवक, पटवारी, रीट इत्यादि परीक्षाओं की तैयारी शुरू करवा दी है। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और दोस्तों Telegram Channel का जो लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से आप टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram Channel पर आपको important notes, PDF file, MCQ type question और जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन होता है वो मैं प्रोवाइड करवाता हूँ। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस खनिज के उत्पादन में राजस्थान का भारत में पहला स्थान है? खनिज बताना है आपको। ऑप्शन है फेल्सपार, लिग्नाइट, तांबा या फिर लोहा। दोस्तों इनमें से जो फेल्सपार है इसके उत्पादन में भारत के अंदर राजस्थान का प्रथम स्थान है। अगला क्वेश्चन है, टंगस्टन का उत्पादन निम्न में से कहाँ की खदान में होता है? तो खदान आपको बतानी है। ऑप्शन है डेगाना, गुजरवाड़ा, बांदर सिंदरी या फिर देवड़ा। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा डेगाना। डेगाना जो खान है यहाँ पर टंगस्टन का उत्पादन किया जाता है। और डेगाना कहाँ पर है? तो डेगाना आपको बताना है नागौर जिले के अंदर। अगला क्वेश्चन है, पलाना जिस खनन के लिए जाना जाता है? ऑप्शन है कोयला, सोना, चांदी या फिर तांबा। आपको बताना है कि पलाना के अंदर कौन सी धातु का या अयस्क का या खनिज का खनन होता है, ये आपको बताना है। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा जो कोयला है इसका उत्पादन होता है पलाना की खान के अंदर। और पलाना कहाँ पर है? तो ये है बीकानेर जिले के अंदर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान के किन जिलों में पोटास के अंकुश भंडार मिले हैं? पोटास के भंडार कहाँ पर मिले हैं? ऑप्शन है श्री गंगानगर, बीकानेर, नागौर या झालावाड़ के अंदर। आपको जिलों का समूह दिया हुआ है और सही समूह का आपको चयन करना है। नंबर दो पे है श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, सीकर, बारां। नंबर तीन पे बीकानेर, चूरू, श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ और नंबर चार पे है बीकानेर, बूंदी, भरतपुर, भीलवाड़ा। इस क्वेश्चन के जो ऑप्शन है उनको आप ध्यान से समझिएगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए कि श्री गंगानगर और झालावाड़ ये काफ़ी दूरी रखते हैं, तो इतनी लंबी दूरी पर एक जगह भंडारा कैसे मिल सकते हैं? तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। अगला ऑप्शन देखिए श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, ये तो ठीक है क्योंकि पड़ोसी ज़िले हैं।
सीकर और बारां, तो बारां है ये बिल्कुल ही अलग हो गया, तो ये ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। अगला है बीकानेर, चूरू, श्रीगंगानगर और हनुमानगढ़, इन चार जिलों के समूह को देखें तो ये राजस्थान के मैप में अगर आप देखोगे तो ये ऊपर उत्तरी दिशा में है और चारों पड़ोसी जिले हैं, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। और इन चारों जिलों के अंदर पोटास के अंकुश भंडार मिले हैं, तो तीसरे नंबर का ऑप्शन इसमें सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में इंद्रप्रस्थ औद्योगिक क्षेत्र स्थित है? ऑप्शन है झालावाड़, चित्तौड़गढ़, बूंदी या फिर कोटा। तो दोस्तों इंद्रप्रस्थ औद्योगिक जो क्षेत्र है ये आपका कोटा जिला जो है इसके अंदर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में किस खनिज का एकमात्र उत्पादक है? राजस्थान देश के अंदर कौन सा खनिज है जिसका एकमात्र उत्पादक है? ऑप्शन है सोना, चांदी, ग्रेनाइट, इनमें से कोई नहीं, जास्पर, सीसा, जस्ता या वोलेस्टोनाइट। चौथा ऑप्शन है टंगस्टन। तो दोस्तों राजस्थान जो है ये भारत के अंदर जास्पर, सीसा, जस्ता, वोलेस्टोनाइट का एकमात्र उत्पादक राज्य है, इसीलिए राजस्थान को दोस्तों खनिजों का अजायब घर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ग्रेनाइट की कटाई और पॉलिशिंग की इकाई राजस्थान के किस जिले में है? ऑप्शन है जोधपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़ या फिर ये सभी। तो दोस्तों ग्रेनाइट की कटाई और पॉलिशिंग की जो इकाइयाँ हैं ये जोधपुर में भी है, उदयपुर में भी है और चित्तौड़गढ़ में है। तो ये सभी ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सीसे जस्ते का कौन सा अयस्क नहीं है? तो यहाँ पर अयस्क है, ध्यान रखिएगा, सीसे और जस्ते का अयस्क जो नहीं है वो आपको बताना है। ऑप्शन है गैलेना, हेमेटाइट, जिंकाइट या फिर केलामाइन। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा जो हेमेटाइट है ये लोहे का अयस्क है, सीसे जस्ते का नहीं है। बाकी सभी सीसे और जस्ते के अयस्क हैं। अगला क्वेश्चन है, खुसखेड़ा औद्योगिक क्षेत्र राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है जयपुर, अलवर, बीकानेर या फिर अजमेर। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, अलवर के अंदर खुसखेड़ा औद्योगिक क्षेत्र स्थित है। अगला क्वेश्चन है, काजरी का पूरा नाम आपको बताना है। यहाँ पर काजरी है, ये ध्यान रखिएगा, काजरी का पूरा नाम बताना है। Central arid zone research institute. Number दो पे है सेंट्रल ऑटोजोनल रिसर्च इंस्टीट्यूट या central agricultural zone research institute या central arid zone research institute. यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन नंबर एक और ऑप्शन नंबर चार दोनों सेम है, तो आपको इनमें से बताना सही आंसर क्या है। तो यहाँ पर दोस्तों पहला जो ऑप्शन है ये भी सही है और चौथा ऑप्शन है ये भी सही है, सेम टाइप हो गए ऑप्शन।
तो central arid zone research institute कहाँ पर है? ये आपका जोधपुर के अंदर है। और इसको हिंदी में पूछा जाए तो केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान आपको बताना है। कभी-कभी इसकी फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है। अगला क्वेश्चन है, सीमेंट के उत्पादन में प्रयुक्त सबसे महत्वपूर्ण कच्चा माल कौन सा है? ऑप्शन है जिप्सम, चूने का पत्थर, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सीमेंट के उत्पादन में जिप्सम भी इंपॉर्टेंट है और चूने का पत्थर भी, तो ये दोनों ही महत्वपूर्ण कच्चे माल है। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का स्मेल्टर उदयपुर में कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है देबारी, निमराना, खेतड़ी या फिर निम्बाहेड़ा। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा देबारी के अंदर हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का स्मेल्टर स्थित है। और देबारी कहाँ पर है? तो ये उदयपुर जिले के अंदर है। अगला क्वेश्चन है, टंगस्टन के संबंध में निम्न कथनों पर विचार आपको करना है। पहला कथन है, यह सामरिक महत्व का खनिज है, बिल्कुल ये बात सही है। अगला है, इसका विदोहन कृषि मंत्रालय के नियंत्रण में होता है। नहीं दोस्तों, कृषि मंत्रालय का खनिजों के मामले में कोई रोल नहीं होता है, तो ये ऑप्शन गलत है। अगला ऑप्शन है, नागौर जिले के डेगाना नामक स्थान पर टंगस्टन का उत्पादन होता है, तो बिल्कुल ये सही है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी ऐसा क्वेश्चन अभी बताया था, तो ये सही है। चौथा ऑप्शन है, टंगस्टन विकास निगम द्वारा जयपुर में एक प्रयोगशाला की स्थापना की गई है। बिल्कुल टंगस्टन की जांच के लिए एक प्रयोगशाला बनी है जयपुर के अंदर। तो ऑप्शन नंबर एक, दो और चार ये सही है। तो यहाँ पर आपको देखना है कि एक, दो और चार कहाँ पर है, तो ऑप्शन नंबर दो में एक, दो और चार है, तो ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सॉरी इसके अंदर ये जो सेकंड वाला ऑप्शन गलत है, तो एक, तीन और चार हो जाएगा ना, तो एक, तीन और चार, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर होगा। अगला है, राजस्थान में फेल्सपार उत्पादन में अग्रणी जिला कौन सा है? ऑप्शन है भीलवाड़ा, अलवर, अजमेर या फिर झुंझुनू। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, अजमेर जो है ये अग्रणी जिला है। अगला क्वेश्चन है, खनिज जिसके उत्पादन में राजस्थान का देश में एकाधिकार है, तो ऐसा खनिज जिस जिसके अंदर राजस्थान एकाधिकार रखता है। ऑप्शन है अभ्रक, वोलेस्टोनाइट, मैग्नीज या फिर तांबा। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, वोलेस्टोनाइट जो है इनमें से इसमें राजस्थान एकाधिकार रखता है।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में पायराइट के विशाल भंडार खोजे गए हैं। ऑप्शन सीकर, चूरू, झुंझुनू या फिर बीकानेर। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, सीकर के अंदर पायराइट के भंडार खोजे गए हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की कौन सी जगह में सोने के भंडार मिले हैं? ऑप्शन है भूकिया जगपुरा, राम कमुना या दखन कोटरा या लक्सार या भरूसारी। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा भूकिया जगपुरा जो है यहाँ पर सोने के भंडार मिले हैं। और कौन से जिले में है भूकिया जगपुरा? तो ये दोस्तों बांसवाड़ा जिले के अंदर है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की आय जिसको क्या बोलते हैं एसडीपी में हमें निम्न में से किसका स्थान सबसे ऊंचा है? तो राजस्थान की जो आय है जिसको एसडीपी बोल सकते हैं, एसडीपी की फुल फॉर्म होती है स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। कौन सी चीज़ का स्थान सर्वप्रथम है? ऑप्शन है वन, खनन, निर्माण या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें दोस्तों जो ऊंचा स्थान है वो रखता है खनन। खनन काफ़ी महत्व रखता है राजस्थान की आय के अंदर, जिसको एसडीपी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व में जामर कोटरा, झामर कोटरा आपको बताना है किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन है सीसा, जस्ता, मैग्नीज, रॉक फास्फेट या फिर चांदी। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा जामर कोटरा जो है ये रॉक फास्फेट के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो, पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना और इस वीडियो को अपने मोबाइल के किसी भी एक ग्रुप में शेयर ज़रूर करना। शेयर करने से आपका सपोर्ट मिलता है। Thanks for watching. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।